नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने अकरकरा का पौधा लेकर आया हूं और इसी पौधे के फायदे के बारे में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों, यह अकरकरा का पौधा बहुत सारे आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ है। दोस्तों, इस अकरकरा के इतने सारे फायदे हैं, आप सुनकर हैरान रह जाओगे। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, इसके फूल देख लीजिए, पीले पीले होते हैं और ऊपर के हिस्से उठे हुए होते हैं और इसके पत्ते हरे हरे पुदीना के पत्तों से थोड़े थोड़े मिलते जुलते होते हैं। तो दोस्तों, जो लोग अक्सर जड़ी बूटी या पेड़ पौधों को नहीं पहचानते हैं तो वह लोग मामूली से घास फूस समझते हैं, लेकिन जो लोग जड़ी बूटियों को पहचानते हैं तो उसका उपयोग करते हैं, उसे अमृत के समान समझते हैं। तो ऐसे में दोस्तों, आप इस पौधा को अक्सर खाली पड़े जमीन में, बाग बगीचों में या खेत खलिहान में जरूर देखे होंगे, लेकिन इसे न पहचानने की वजह से, इसका नाम न जानने की वजह से आप इसे उपयोग नहीं किए होंगे। लेकिन जब आज मैं इसके फायदे के बारे में आपको बताऊंगा तो आप इस जड़ी बूटी को, इस पौधे को हमेशा इस्तेमाल करेंगे और आपको तकलीफ देने वाले बहुत सारे रोगों में इसका उपयोग करके रोगों को आप नष्ट करेंगे, रोगों को दूर करेंगे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पौधे को अब तक पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि यह अकरकरा हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। दोस्तों, ये जो पीले पीले फूल आप देख रहे हैं, इस फूल को तोड़कर, पीसकर, पेस्ट बनाकर, थोड़ा से आग में गर्मा कर माथे पे लेप करने से मस्तिष्क पीड़ा दूर होता है, यानी सर दर्द ठीक होता है। दोस्तों, चाहे सर्दी जुकाम की वजह से सर में दर्द होता हो, चाहे टेंशन की वजह से सर में दर्द होता हो, दोनों तरह के दर्द को यह ठीक करता है मात्र माथे पे लेप करने से। दोस्तों, यह अकरकरा का फूल दांतों के दर्द को भी दूर करता है। मात्र इस फूल को दांतों के जड़ में, मात्र इस फूल को दांतों के नीचे दबाने से दांत का दर्द दूर होता है। दोस्तों, अक्सर आप अगर आयुर्वेदिक स्टोर में खरीदने के लिए जाएंगे तो आपको अकरकरा का जड़ ही मिलेगा और उस जड़ का पहचान है, अगर आप उस जड़ को दांतों के नीचे दबाकर चबाएंगे तो आपके दांत झंझनाने लगेंगे, यानी मसूड़े झंझनाने लगेंगे। तो इसलिए दोस्तों, अगर आप अकरकरा के जड़ का मंजन करते हैं, दांतों के जड़ में रगड़ते हैं तो दांत मजबूत होता है, दांतों से निकलने वाला खून मवाद निकलना बंद हो जाता है। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह दांतों के लिए अकरकरा का जड़। यूं तो इसके फूल पत्ती सभी आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया ही जाता है, लेकिन क्या है कि आपको हमेशा तो ताजा ताजा नहीं मिलेगा। तो इसलिए अगर आप अकरकरा को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप आयुर्वेदिक स्टोर में जाकर मांगेंगे अकरकरा का एक, तो आपको अकरकरा का चूरन भी मिल जाएगा और अकरकरा का जड़ भी मिल जाएगा। तो आओ चलो दोस्तों, इस अकरकरा के बारे में और हम जाने कि यह हमारे लिए और कितना फायदेमंद है।
तो दोस्तों, यह अकरकरा गले के अंदर सूजन को भी दूर करता है। अगर किसी गले में सूजन है तो शहद में मिलाकर दो ग्राम अकरकरा चाटने से गले का सूजन दूर होता है। दोस्तों, अकरकरा और बबूल के गुण दोनों को मिलाकर चूसने से गले में जमा हुआ खराच और कफ दूर होता है। दोस्तों, अकरकरा के जड़ करीबन दो से लेकर तीन ग्राम शहद के साथ मिलाकर खाने से, चाटने से स्टेमिना पावर बढ़ता है। दोस्तों, अकरकरा के जड़ का पाउडर और शंख पुष्पी का पाउडर और ब्रह्मी का पाउडर एक एक ग्राम लेकर शहद में मिलाकर छोटे बच्चे को चटाने से हकलापन दूर होता है। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो हकलाते हैं, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है अकरकरा का जड़ का पाउडर। दोस्तों, यह अकरकरा लकवा वाले के लिए भी फ़ायदेमंद है, क्योंकि यह अकरकरा नस नस में ज़ोर देता है, ताकत देता है। तो जिनका हाथ पर कांपता हो, कमज़ोर हो, सुन्न हो गया हो, उनके लिए भी फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, जिनको कपकपी बाई हो, हाथ पर कांपता हो, थरथराता हो तो उनके लिए भी अकरकरा फ़ायदेमंद है। करीबन तीन ग्राम अकरकरा सुबह शाम शहद के साथ चाटने से नसों में ज़ोर आता है, हर प्रकार का कमज़ोर नस ताकतवर हो जाता है। दोस्तों, यह अकरकरा खांसी के लिए भी फ़ायदेमंद है। अगर किसी को खांसी है तो एक ग्राम अकरकरा और एक ग्राम काली पीपर दोनों को शहद के साथ मिलाकर चाटे तो खांसी रोग भी दूर होता है। दोस्तों, अगर किसी को सांस लेने में तकलीफ़ होता हो तो एक ग्राम करकरा का चूर्ण और एक ग्राम काली मिर्च का चूर्ण दोनों को मिलाकर और चीनी या शक्कर मिलाकर चूसने से गला साफ़ होता है, गले में खराश हो जिसके वजह से सांस लेने में दिक्कत होता है, वह दिक्कत दूर होता है इस अकरकरा के पाउडर और काली मिर्च के पाउडर को चूसने से। दोस्तों, यह अकरकरा दिमाग को तेज करता है, याददाश्त शक्ति को बढ़ाता है। अगर हमें भूलने की बीमारी है, जो कि हम कोई भी सामान रखते हैं, भूल जाते हैं तो हमें प्रतिदिन तीन ग्राम अकरकरा और तीन ग्राम ब्रह्मी और तीन ग्राम शंख पुष्पी या तीनों पाउडर को मिलाकर शहद के साथ सेवन करना चाहिए एक से लेकर दो महीना तक। तो भूलने की आदत कम हो जाएगी। दोस्तों, अकरकरा के फूलों का काढ़ा बनाकर कुल्ली करने से मुँह का बदबू दूर होता है। दोस्तों, यह अकरकरा आवाज़ को साफ़ करता है। अगर कोई गवैया है, जो सिंगर है, गाने के शौकीन है तो उन्हें अकरकरा और कुलंजन का सेवन यानी चूसना चाहिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है आवाज़ साफ़ करने के लिए। दोस्तों, हिचकी रोग के लिए भी यह अकरकरा बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर किसी को बहुत ही अधिक हिचकी आ रहा है, जिसकी वजह से वो परेशान है तो दोस्तों, आपको करना क्या है, अकरकरा के दो ग्राम चूर्ण, यानी इसके जड़ के दो ग्राम चूर्ण शहद में मिलाकर चाटने से हिचकी रोग ठीक होता है।
और हाँ दोस्तों, बहुत से लोगों का दिल कमज़ोर हो जाता है। दिल कमज़ोर होने की वजह से बदन थरथराता है, थोड़ा से काम करने में हफनी छूटने लगता है या कोई ऐसा बात हो जाए तो बदन कांपने लगता है थर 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 ये सब दिल की कमज़ोरी की वजह से होता है। तो ऐसे लोगों के लिए अकरकरा का चूर्ण बहुत ही फ़ायदेमंद है, लेकिन हाँ दोस्तों, अकरकरा के साथ में अर्जुन का चूर्ण डालना है। तो कितना कितना दोनों को मिलाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए 100 ग्राम आप अर्जुन का छाल का पाउडर ले लिए तो 50 ग्राम उसमें अकरकरा के पाउडर डाल दीजिए और दोनों को मिलाकर आधा आधा चम्मच सुबह शाम दो टाइम सेवन कीजिए। कुछ दिनों के अंदर आपका दिल मज़बूत हो जाएगा। और जिस बारीक बारीक नसों में ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, उस बारीक बारीक नसों में ब्लड सर्कुलेशन होने लगेगा तो आपका हर एक नस मज़बूत होने लगेगा। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों यह अकरकरा। बारीक बारीक नसों के अंदर अगर ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है तो अकरकरा के सेवन से बारीक बारीक नसों में ब्लड सर्कुलेशन होने लगेगा। हर एक बारीक बारीक नस मज़बूत होने लगेंगे, मसल भी मज़बूत होगा इस अकरकरा के जड़ के सेवन से। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, इस अकरकरा के करीबन दो तीन प्रजाति होते हैं। एक प्रजाति तो आप देख रहे हैं और दो प्रजाति मुझे मिलेंगे तो आपको मैं ज़रूर दिखाऊँगा। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह अकरकरा ठंडे नसों में जान फूकने का काम करता है। यह पौधा आपको पूरे भारत में देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो, लाभदायक हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.